हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel FoodFestwithfamilyandfriends में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे फ्रूट केक। इसके लिए हम लेंगे सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स और सीड्स। मैंने लिए हैं काजू, बादाम, किशमिश, अखरोट, pumpkin seeds, melon seeds, flax seed और टूटी फ्रूटी। अगर आपके पास बेरीज़ हैं तो आप वो भी डाल लीजिए। और ड्राई फ्रूट्स को हमें छोटा-छोटा कट कर लेना है। फिर हम लेंगे ऑरेंजेस और हमें ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी के हिसाब से तीन या चार ऑरेंज का जूस निकालना है। इसके लिए हम पहले ऑरेंजेस को काट लेंगे और फिर हम उसका जूस निकालेंगे। मैंने यहाँ पर इस तरीके से जूस निकाला है। आप चा-, आ, अगर आपके पास इलेक्ट्रिक जूसर है तो आप उसमें भी निकाल सकते हैं। अब हम इसी जूस में हम ये सारे ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। पहले हम फ्लैक्स सीड अलग कर लेंगे। फ्लैक्स सीड को हम जब cake बेक होने रखेंगे तब हम डेकोरेट के लिए ऊपर से ही डालेंगे। और ये सारे ड्राई फ्रूट्स हम इसी जूस में डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स करके हम इसको ढककर सोक होने के लिए रख देंगे और इसको कम से कम आधा घंटा सोक होने देंगे। और अब हमें चाहिए एक चम्मच दालचीनी पाउडर, दो तीन लौंग पाउडर, लौंग का पाउडर और जायफल का पाउडर एक चुटकी। अगर पाउडर नहीं है तो हम दालचीनी और लौंग तो चीनी जब पीसेंगे मिक्सर ग्राइंडर में उसमें हम पीस लेंगे और जायफल को इस तरीके से हम घिस लेंगे। एक चुटकी पाउडर ही चाहिए। ये देखिए, सिर्फ इतना जायफल ही हम घिसेंगे। ये हमारा जायफल पाउडर तैयार है और इसे हम मैदे में मिक्स कर लेंगे। और जब तक हमारे ड्राई फ्रूट सोख हो रहे हैं तब तक हम अपना बाकी की तैयारी करते हैं। तो ये हम एक बड़ा सा बोल ले लेंगे और इसमें छलनी रखकर ऊपर से एक कप मैदा और वन थर्ड कप मिल्क पाउडर और पिसा हुआ जायफल डाल देंगे और हाफ कप पिसी हुई चीनी डालेंगे। मैंने यहाँ पर ब्राउन शुगर लिया है, आप चाहें तो वाइट शुगर ले सकते हैं। और हम इसको छान लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे two tablespoon cocoa powder One tablespoon baking powder और हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा। और इन सबको हम छान लेंगे और इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे वन थर्ड कप ऑयल और one third cup normal temperature पर दूध। ऑयल की जगह हम बटर या घी भी डाल सकते हैं। और जो हमने ड्राई फ्रूट सोक करने के लिए रखे थे, वो भी इसमें डालकर सब कुछ एक साथ मिक्स कर लेना है। और जो उसका बचा हुआ जूस है, वो हम धीरे धीरे करके ही डालेंगे, क्योंकि इसका घोल ज़्यादा पतला नहीं होना है। इसको हमें थोड़ा गाढ़ा ही रखना है, ये देखिए इस तरीके से। और अब हम cake बनाने वाले सांचे में बटर पेपर लगा लेंगे और फिर हम उसमें इस घोल को डालकर सेट कर लेंगे। ये देखिए हम इसे दो तीन बार टैप कर लेंगे, जिससे कि इसके अंदर जो बबल्स हैं वो सब बाहर आ जाएं। और जब तक हम इसकी डेकोरेशन करते हैं, तब तक हम कढ़ाई को आंच पर रखकर प्रीहीट होने के लिए रख देंगे। उसमें एक स्टैंड और उसको पाँच मिनट के लिए ढक कर रख देंगे, जिससे कि वो प्रीहीट हो जाएगी। और तब तक हम करते हैं इसकी डेकोरेशन। तो जो हमने ड्राई फ्रूट्स और सीड्स बचा कर रखे थे, उनको हम ऊपर से इस तरीके से हम सजाएंगे। और cake को हम पकने के लिए, बेक होने के लिए 25 से 30 मिनट का टाइम लगता है। और आप चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं अपनी चॉइस के हिसाब से, या हटा सकते हैं। ये देखिए अब हमने इसमें प्रीहीट की हुई कढ़ाई में हमने cake बेक करने के लिए रख दिया है। और अब हमने इसको 15-20 मिनट के बाद खोलकर दोबारा देखा है। चाकू या कोई भी नुकीली चीज़ डालकर देखेंगे, अगर पेस्ट इस पर लगा हुआ है तो इट मीन्स इसमें अभी थोड़ी कसर है। तो हम इसको फिर से पाँच दस मिनट के बाद, पाँच मिनट के बाद देखेंगे। और अगर इसमें चाकू एकदम साफ़ निकलता है तब तो ये बनकर तैयार है। ये देखिए हमारा चाकू एकदम साफ़ और चिकना है, इट मीन्स हमारा cake बन चुका है। और अगर नहीं है तो इसको फिर हम पाँच मिनट के लिए थोड़ी देर के लिए ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। और अब हम इस तरीके से प्लेट में करके इसको सांचे से बाहर निकालेंगे।
और हम इसका बटर पेपर निकाल कर इसको प्लेट में ऐसे रख लेंगे। ये देखिए कितना स्पंजी cake बना है हमारा। हम इसको 10 मिनट का टाइम देंगे ठंडा होने के लिए। ये देखिए मैं आपको कट करके अंदर से भी दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा गर्मा गर्म फ्रूट cake बनकर बिल्कुल तैयार है। आप भी बनाइए और इसी तरीके से एंजॉय कीजिए। ये देखिए ये कितना स्पंजी बना है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.